नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों मैं आज आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुस खबरी लेकर आया हूँ UP SSC IOK माध्यम से 50,000 पद जिसमें स्टाफ नर्स, एनम, जीनम, ब्यसी नर्सिंग, फार्मासिस्ट अन्य पद है तो दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब, लाइक, ज्यादा से ज्यादा सेर कर दीजेगा जिससे सभी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत तक देखेंगे, तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, जो भी डाउट है और वन बाइवन में सभी अपडेट क्लियर कर रहा हूँ, दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी मत करिएगा UP SSC requirement 2021, योगी सरकार से समुखगा के 50,000 पदों पर भरती का रास्ता साफ, अभियर्थियों को अंग्रेजी का ग्यान जरूरी तो दोस्तों बहुत ध्यान से सुनिएगा, अंग्रेजी का ग्यान बहुत जरूरी है, ये 50,000 पद जो UP SSC समुखगा के माध्यम से आ रहे हैं UP SSC रिक्त विवरण 2021-25-25-2021 का दोस्तों देखें ये अपडेट है, सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो 50,000 पद आ रहे हैं, इसमें सबसे पहले एक P.E.T. एक्जाम होगा दोस्तों, पेट का एक एक्जाम होगा, वो सभी को देना है UP SSC ने प्रारंभिक परिच्छा जो ये P.E.T. है, के लिए एक अधिकारिक असूचना जारी की है, जिसमें UP SSC द्वारा आजोजित भविस में, गुरुप C, सरकारी नौकरी में, उमीदवारों के चैन के लिए, सरकारी परेडाम में रुची रखने वाले आनलाइन परिदन कर सकते हैं, पेट का दोस्तों, डेट आ गया है, जितने भी भाई बहने, A.N.M.G.N.M.B.S.C. नर्सिंग, फार्मासिस्ट कोई भी डिगरी लिए हैं, UP SSC के माधम से जो भी भरती आएगी सब पर्मानेंट रहेगी, और इसमें इसकी योग्यता मांग कर रखे हैं योग्यता दस्मी पास होनी चाहिए, या अगर आपका उच्छा है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ये देखिए दोस्तों, मैं रियल न्यूज दिखा रहा हूँ, और नौकरी गास्तान उत्तर प्रदेश में हैं, उम्र 18-40 साल है, उसके बाद दोस्तों, चैन प्रक्रिया आपकी कैसी होगी, चैन प्रक्रिया लिखित परिच्छा होगी, आनलाइन परिच्छा पर आधारित होगा, योग्य उमीदवार स्कोर कार्ड प्रदान करते हैं, जो एक वर्स तक बैद हो सकता है, इसमें कह रहे हैं कि जो एक वर्स तक ही बैद रहेगा ये बता रहे हैं, और दोस्तों इसमें आविदन सुल्क जो है जनरल OBC स्रेडी के लिए 180 रुपे और अनसूचित जन्जात के लिए 95 रुपे, फिचकल हैंडिकैप जो स्रेडी के हैं, उनका 25 रुपे, आपको आनलाइन आविदन upcc.gov.in पर जाएंगे, तो वहां से आप आनलाइन कर सकते हैं आनलाइन आविदन जमा करने की प्रारंभिक तिथी 25 मई से दोस्तों सुरू हो गई है और अन्तिम तिथी 21 जून तक है और आप करेक्शन जो है 28 जून तक कर जख सकते हैं तो दोस्तों यह सबसे बड़ी अपडेट है जितने भी मेडिकल से संबंधित स्टूडेंट हैं चाहे एनम के हो, जेनम के हो, ब्यस्सी नर्सिंग के हो, सभी के लिए है, सभी लोगों के लिए है अगर यूपी ट्रिपल सी के माध्यम से भरती आती है तो पैट क्लियर करना पड़ेगा, तो दोस्तों यह बहुत बड़ी अपडेट है, आप वीडियो को पूरा देखिएगा, अभी मैं और भी अपडेट आपका क्लियर कर रहा हूँ, जो डाउट है, कुछ लोग कहते हैं कि मैंने जो है एनम जेनम के डिगरी ली रखी है, और क्या बिना पैट का मै यूपी ट्रिपलसी का डाल सकता हूँ, ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों, आप लोग को पैट का एक्जाम देना रहेगा, आप पैट क्लियर रहेंगे, पास रहेंगे, तभी आप परिच्छा दे सकते हैं, देखिए दोस्तों यह भी राज सरकार ने समूगा कि 50,000 से अधिक बताया है कि यह परिच्छा जो है केवल उन्ही पत्त के चैन के लिए मानने होगी, जिनके लिए भविस में विग्यापन निकाला जाएगा, तो भविस में विग्यापन एनम के लिए निकलने वाला है दोस्तों, जल्द ही एनम के पोस्ट के लिए जो है विग्यापन निकल और फार्मासिस्ट का जो एनम के 9212 पद रहें UPSC के माध्यम से वो तो निकलने वाले है और भी भरतियां हैं BST NERSING, GNM के लिए इस्टाफ NERS के लिए और भी भरतियां हैं वो भी UPSC के माध्यम से निकलेंगी और साथ ही फार्मासिस्ट के जो 4000 पद आप लोग कुछ महीनों पहले सुन रहे थे वो भी भरती जो है इसी में है इसी 50,000 में वो भी भरती है दोस्तों तो आप लोग एकदम भरम में ना पढ़िए बहुत अच्छे से त्यारी करिए पिटी का जो है शुरू हो गया है उनलाइन आविदन और इसमें परिच्छा जो दिया है इन बिंदू पर आपको ध्यान देना है इसमें परिच्छा में इस सवाल पूछे जाएंगे ये से परिच्छा में भारती इतिहास से आपका आएगा अंदोलन से आएगा दोस्तों दद्दस question रहेंगे आप लोग एक बार बहुत अच्छे से syllabus को देख लीजेगा syllabus में यही सब दिया है आपका जो है high school based पर रहेगा high school based पर रहेगा और इसमें math का भी question रहेंगे अंग्रेजी भी रहेगा सामान हिंदी भी रहेगा प्रारम भी गडित रहेगा भारती सम्विधान से भी रहेगा सामान भी ग्यान से भी मतलब हर पार्ट से दद्दस question रहेंगे तो दोस्तों यह बहुत बड़ी update है मैं आप लोग को बता रहा हूँ आप लोग जो है बहुत अच्छे अब तयारी अहरता परिच्छा का आयोजन वार्षिक आधार पर किया जाएगा परिच्छा दो घंटे की वस्तुनिस प्रकार की होगी और बहुविकल्पी पर आधारित होगी दोस्तों दो घंटे के परिच्छा रहेगी और बहुविकल्पी प्रस्ण रहेंगे 100 question आएंगे 100 question में जो है एक question अगर आपका गलत होता है तो उसमें एक बटे चार अंक आपका माइनस कर दिये जाएगा मतलब negative marking भी है दोस्तों इसमें तो बहुत समहल कर जो है PET का exam दीजेगा PET का exam बहुत समहल कर दीजेगा तो दोस्तों आप लोग अप तयारी सुरू कर दीजे क्योंकि PET का online आवेदन सुरू हो गया है और जल्द ही इसका exam भी हो जाएगा आप लोग online आवेदन जो है सरकारी result.com पे जाएंगे वहाँ पर भी आप लोग यह link मिल जाएगा सबसे बड़ी है साइट है दोस्तों इस साइट वे जाकर आप अपना online आवेदन कर सकते हैं और जल्द से जल आवेदन कर दीजे जिससे जो है आप लोग की तयारी अच्छे से हो सके और इसके बास दोस्तों मैं यह बता रहा हूँ कि पेट होने के बाद ही जितनी मतलब पेंडिंग वेकेंसियां है सब धड़ा धड़ निकलना सुरू हो जाएंगे जो पचास जार हैं जैसे पचास जार में एनम के 9000 पद पर जो भरती होगी यह भी पेट के माध्यम से ही होगी जो इसका पेट किलियर रहेगा तो सभी एनम बहने जो हैं बहुत अच्छे से तैयारी करें एनम के लिए 9000 पद जो है यूपी ट्रिपल सी के माध्यम से भरे जाएंगे इसमें स्वास्ते विवाग एनम के पद पर भरती के जो होगी उनके पास से इंटरमेडियर पास होना जरूरी है और दो साल के एनम कोर्स प्रमाणपत्र भी होना जरूरी है और साथ में आपका जो मेडिकल काउंसिंग है जो स्टाफ नर्स वाला जो नर्स का मेडिकल काउंसिल है वहाँ से आपका रजिस्टेशन होना बहुत जरूरी है अगर registration आपका है तब ही आप जो है यह vacancy डाल सकती है सबसे पहले आप लोग pet clear करिए pet clear करने के बाद जो है 50,000 भरतियां जो आ रही है उसमें एनम के 9,212 पत है तो दोस्तों एनम के लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है और यह बहुत दिनों के बाद एनम की पोस्ट आ रही है एनम की पोस्ट इतनी जल्दी नहीं आती और भी permanent post है दोस्तों यह permanent post है संबीदा की नहीं है तो बहुत अच्छे से त्यारी करिएगा और इसी के साथ साथ में यूपी फार्मासिस्ट भरती 2021 की जानकारी भी में बता रहा हूँ आप लोग को चिकिसा स्वास्तेम परिवार कल्यान विभाग आप देखेंगे उसमें भी यह यूपी ट्रिपल सी के माध्यम से ही है यूपी हेल्थ डॉट इन या इस पे आप देख सकते हैं यह पूरा दिखा देगा आपको कि कितने पद है 4000 प्लस पद जो है फार्मासिस्ट के पर्मानेंट जो है संबीदा के नहीं है दोस्तों पर्मानेंट तो इसलिए बता रहा हूँ मैं आप लोगों को कि जितने भाई बहने फार्मासिस्ट के लिए एपलाई करना चाहते हैं वो लोग पैट का आउंलाइन आविदन हो रहा है आउंलाइन आविदन कर दें और उसके बाद पैट के लिए तयारी बहुत अच्छे से करें पेट निकलने के बाद ही वह फार्मासिस्ट परिच्छा या फार्मासिस्ट का आविदन कर सकती है और यह बहुत बड़ी पोस्ट दोस्टों 4,000 पोस्ट जो है यह पर्मानेंट पोस्ट है यूपी में किसी भी जगा जो है आपकी ड्यूटी लग सकती है अनम, जीनम, डॉट, सेंटर, CSC, PSC, पद तो बहुत ज़्यादा खाली है फार्मासिस्ट के और जिसमें से पंजी कृत एक लाख दस हजार पंजी कृत फार्मासिस्ट बेरोजगार है तो दोस्तों अभी 4000 ही निकल रही है इसके बाद और भी पोस्ट ये UP SSC के माध्यम से निकलेंगी फार्मासिस्ट की पोस्ट दोस्तों आती रहेंगी एनम की भी आएंगी, जीनम की भी आएंगी, बियस्सी नर्सिंग की भी आएंगी इसलिए और अन्य पद भी हैं इसमें तो इसलिए मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि आप लोग पेट की तैयारी बहुत अच्छे से करिए पेट निकलने के बाद आप लोग अगले लेवल के लिए तैयार हो जाएंगे इसलिए बहुत मेहनत से दोस्तों तयारी करिए और जितने भी पोस्ट हैं सब पर्मानेंट पोस्ट हैं तो दोस्तों मैं आज अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को यूपी ट्रिपलसी आयोक के माध्यम से पचास हजार पद जो निकलने हैं उसके बारे में बताया हो गर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज्यादा सज्यादा सेर करीजेगा जिसे सभी लोगों को यह वीडियो मिल जाए